चलिए बच्चों चैप्टर नंबर फाइव देखिए Lines and angles exercise five है Ratna Sagar है class seven. Write the complement of each of the following angles. आपको कुछ एंगल्स दिए गए हैं, आपको इनके कॉम्प्लीमेंट लिखने हैं। तो सबसे पहले सीखिए कॉम्प्लीमेंट होता क्या है। काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है, डरना नहीं है, ठीक है। देखिए दो एंगल्स मिला के अगर वो 90 डिग्री हैं तो उसको हम बोलते हैं कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। दो एंगल्स मिला के अगर 90 डिग्री हैं तो उसको बोलते हैं हम कॉम्प्लीमेंट्री एंगल्स। तो हमें एक एंगल दिया गया है, एक हमें निकालना है। तो पहले हम बोलेंगे, देखो आपको आपको क्या करना है, आपको लिखना है, ये आपको दिया है थर्टी फोर ऐसे, आप लिखोगे sum of two supplementary angles is 90 degree. Sum of two supplementary angles कितना होता है, 90 डिग्री। तो 34 हमें दिया हुआ है तो हमारा क्या हो जाएगा, हैंस कॉम्प्लीमेंट ऑफ 34, हमें 34 का निकालना है तो कितना हो जाएगा, 90 माइनस थर्टी फोर। 90 में से अगर हमारे 30 के तो बचेंगे हमारे 60, 60 में से 4 के तो बचेंगे हमारे 56 डिग्री, ठीक है। ये हमारा फर्स्ट हो गया। सेकंड देखिए कितना है, 89। अब ये लाइन है, ये लाइन आप बार बार लिख देना, ठीक है, कोई मसला नहीं है, एक नंबर का क्वेश्चन आएगा तो लिखना भी मत, बस डायरेक्ट ये लिख देना, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, मैं डायरेक्ट निकाल रहा हूँ यहाँ पे अब कॉम्प्लीमेंट, ठीक है। आप चाहो तो इस लाइन को दोबारा यहाँ पे लिख सकते हो, कॉम्प्लीमेंट ऑफ 89 कितना हो जाएगा, 90 माइनस एट्टी नाइन, तो कितना हो जाएगा, 1 डिग्री, ठीक है। डिग्री डिग्री लगा लेना यार, क्या डिग्री डिग्री कर रहे हैं ये, ठीक है। तो कितना हो गया, 1 हो गया। थर्ड देखिए अब आप, थर्ड में कितना है बच्चों आपका, 25 डिग्री है, ठीक है। तो आप निकाल दोगे कॉम्प्लीमेंट ऑफ 25 कितना हो जाएगा, 90 माइनस ट्वेंटी फाइव। 90 में से 20 का 70, 70 में से अगर हमने 5 और माइनस कर दिए तो हो जाएगा हमारा 65 डिग्री। तीन हो गए। अब देखिए फोर्थ हमें दिया है one third of a right angle. सबसे पहले one third of right angle होता कितना है, one third of a right angle. So one third of a right angle मतलब वन थर्ड राइट एंगल मतलब 90, तो डिवाइड करेंगे इसको 30, तो 30 डिग्री का हमें निकालना है। तो हम निकाल देंगे यहाँ पे कॉम्प्लीमेंट किसका, 30 का, कॉम्प्लीमेंट ऑफ 30 कितना हो जाएगा, 90 minus thirty equals to sixty degree, ठीक है। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 हो गया कंप्लीट।